Good morning to all of you. Accounting for partnership firm आपका चल रहा है, जिसमें बेसिक और फंडामेंटल क्वेश्चंस हम लोग कर रहे हैं। उसमें कुछ आपके डाउट आ गए। डाउट क्यों आते हैं? दो तरीके से। एक तो मास्टर जी ने पढ़ाया, वो समझ में नहीं आया तो डाउट आ गया। दूसरा, मास्टर जी पढ़ाया, बच्चों को समझ में नहीं आया, तो हम ये मान के चलते हैं बच्चे तो हमारे समझदार ही है, मास्टर जी नहीं पढ़ाया होगा थोड़ा सा इधर उधर, तो फिर भी अगर मास्टर जी ने गलती की है तो मास्टर जी सुधारेंगे। चलिए, जो डाउट आया है वो बेसिकली डाउट आपका है इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग के कैलकुलेशंस पे। अगर थोड़ा सा ध्यान होगा तो वाकई में अगर ऐसा देखें तो मास्टर जी ने बहुत गलत कराया नहीं था आपको, अगर सोचोगे तो। मैंने एक ट्रिक भी दिया था और शायद आपको ध्यान में हो कि इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग को कैलकुलेट करने के लिए स्क्रीन आपको दिख रहा होगा, मैंने काफी एक लेक्चर पूरा डेडिकेशन किया था उस पर और एक शॉर्टकट भी बताया था।
Yes sir.
फिर भी अगर हमारे पास डाउट आता है तो थोड़ा सा देखना जरूरी है। पहले कंफर्म करिए क्या यही क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 26 जो डाउट आया है।
यस सर, यही है, यही है।
चलिए, कहता है calculate interest on drawing of mister Aditya at the rate of 8%। Percentage आपको मालूम चल गया। For the year ended 31st March 2016 in each of the following alternative cases.
Yes sir.
तो तीन केस दिया हुआ है। आपने बोला केस नंबर 1 ओके है सर, केस नंबर 2 भी ओके है, इसमें आ गया डाउट, डी हो गया है ना। अब डी से डाउट भी होता है और डी से कुछ और भी होता है, समझ रहे हो ना बात। डी से डबल मीनिंग भी होता है, डी से डाउट भी होता है, डी से डॉग भी होता है, समझ रहे हो बात। तो डाउट आया, if he withdraw 10,000 during middle of each quarter. कब? क्वार्टर, कौन सा क्वार्टर की बात कर रहे हैं, दारू वाला? नहीं, क्वार्टर का मतलब तीन महीना।
No sir.
तीन महीना दस हजार रुपया वो निकालता है हर क्वार्टर में, और वो क्वार्टर के बीच में निकालता है, तो पूरे साल में कितना निकला ये बताइए। दस हजार गुने चार, चालीस हजार। पहले ये कंफर्म है,
Yes sir.
ठीक है। अब मिडिल में निकाला तो हम लोगों ने क्या दिखा था, क्या सीखा था, अगर मिडिल में जैसे ही आए तो ऑन एन एवरेज कितने का निकालना होता है, हाँ जी, ऑन एन एवरेज कितने का? सिक्स मंथ का। ये बात बताया था आपको। अगर middle of the month, middle of the half year, middle of the quarter होगा तो जो भी इंटरेस्ट जो निकालोगे वो कितने का निकलेगा?
Yes sir.
चालीस हजार गुने आठ बटा सौ into six divided by two. Middle वाले में ऑन एन एवरेज सिक्स महीने का निकालते हैं, तो कितना हो जाएगा? चालीस हजार का आठ परसेंट बत्तीस सौ, और बत्तीस सौ का आधा सोलह सौ।
सोलह सौ।
सोलह सौ दिया हुआ है, सोलह सौ दिया हुआ है। आप देखिए, देख रहे हो आप। अब यहाँ पे आपको जो दिया इसको आप, आप ऐसे भी फॉलो कर सकते हो, या मैंने आपको भी बताया था सिंपल का शॉर्टकट।
Yes sir.
हमने क्या डिस्कस किया था कि जब भी आपके पास इस टाइप का क्वेश्चन आए तो उस केस में क्या करिएगा, आपको ये अनुमान लगाना है कि हमारा क्वेश्चन क्या बोलता है और टाइम गैप कितना है। ठीक है, तो पीरियड आपको देखना है कितने महीने का है, तो कितने महीने का है, पूरे साल जो है बारह महीने का है, बारह महीने का है कि नहीं, राइट।
Yes sir.
बारह महीने का साल है और हमारे पास टाइम गैप कितना होगा, अगर बिगिनिंग में होगा राइट, तो महीने का होगा तो प्लस वन करेंगे, यही कर रहे थे, डिवाइडेड बाई टू।
Yes sir.
मिडिल में था twelve plus zero divided by two, end में था twelve minus one divided by two, ये मंथ में था। तो इसी को हम लोग अगर क्वार्टर में कर रहे थे तो हमने क्या किया, ये महीने को क्वार्टर में बदल दिया, यहाँ पे जीरो रहता, यहाँ पे। तो ये शॉर्टकट भी बताया था आपको, जो इसका ये वाला आपको था, देख रहे हो आप, मैंने आपको कराया भी था कि if fix amount to withdraw at the beginning of e every month every quarter, तो बिगिनिंग में होगा तो आपको टोटल पीरियड लेना था, टाइम इंटरवल देखना था। अगर मंथली है तो टाइम इंटरवल वन होगा, क्वार्टरली है तो तीन होगा, हाफ ईयरली है तो सिक्स होगा। सिंपल सा बात था। एंड में था तो हम माइनस करना था, और आपका मिडिल में था तो आपको क्या करना था, total period divided by two कर देना था, तो ऑन एन एवरेज अपने आप सिक्स मंथ होगा, राइट।
Yes sir.
तो ये कॉन्सेप्ट कराया हुआ था इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग में, आप शायद भूल गए या आपको ये वाला कंफ्यूजन कर दिया, तो इससे भी बहुत कंसर्न नहीं था, आपको simple on an average six month का निकालना।
Yes sir.
और मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन में तो यही निकालते हैं फ्रिक्वेंटली, आपका नाइन्टी परसेंट क्वेश्चन में तो यही आ रहा है, ऑन एन एवरेज सिक्स मंथ का, ठीक है।
Yes sir.
तो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग का ये जो क्वेश्चन नंबर छब्बीस था आपका संपूर्ण हुआ। चलिए जी, दूसरे पार्टिसिपेंट बताइए नंबर।
Yes sir.
सर मेरे लैपटॉप में नहीं खुला, लिख रहा है file not found.
File not found. चलिए कोई बात नहीं, फाइल को ढूंढिए। अभी फिलहाल और कुछ किया जा सकता है। तो क्वेश्चन नंबर याद नहीं है आपको कि किसमें डाउट आया था? तो उतना भी नहीं याद है।
थर्टीन, तो मेरे बुक में थर्टीन नंबर पे है, हम उसका फर्स्ट लाइन बता देंगे।
फर्स्ट लाइन बोलिए, देखते हैं खोज के।
सर फिफ्टीन में होगा कहीं।
थर्टीन में, अच्छा देख लेते हैं,
फिफ्टीन चाहे सेवेंटीन।
देख लेते हैं। थर्टीन आपका है तो पहले इसका थर्टीन देखते हैं, राइट?
इसमें से।
थर्टीन, हाँ अब लाइन बोलिए, ये है क्या? A B C partners fix capital one lakhs two lakhs and three lakhs respectively, ये क्वेश्चन है। बुक का देखिए एक बार
देख रहे हैं। नो सर, लता एंड ममता का क्वेश्चन है।
आप अपने बुक में। Lata, Lata and Lata and Mamta पंद्रह नंबर है।
Lata practical question है।
वाह आयुष जी, कौन सा मछली का मूड़ा खाते हैं आप? इतना दिमाग कहाँ से लाते हैं आप? हैं जी।
सर इसमें फाइव नंबर एडजस्टमेंट में प्रॉब्लम है।
चलिए, ये एक बार और भी हुआ था किसी दिन। सिंपल सा देखो, अगर कोई भी शब्द लिखा हुआ है, अगर उस शब्द के बारे में अगर समझ रहे हैं ना, तो बाकी सारा काम खत्म हो। क्या कह रहे हैं? One tenth of distributed distributable profit. ध्यान से, मतलब जो प्रॉफिट अब बंटने वाला है, किनको बंटने वाला है? पार्टनर्स को। तो प्रॉफिट कौन सा बंटने वाला होता है? तो नेट प्रॉफिट में से interest on capital, salary to partner घटाने के बाद जो बचेगा वही बंटने वाला प्रॉफिट है।
Yes, sir.
तो उसको बांटने से पहले जो आप सेवेंटी थर्टी में बांटोगे, उसको बांटने से पहले उसका एक दस जो है जनरल रिजर्व में भेज दो। तो भेज दो ना भाई, क्या दिक्कत है? देख ला, दिखा देते हैं। शायद हमने बताया भी था इस क्वेश्चन को, ये क्वेश्चन किसी ने पूछा था और मैंने बताया भी था, मुझे जहाँ तक याद है। चलिए देखिए, आपका पहले इस कंसर्न पे कोई डाउट नहीं होना चाहिए। नेट प्रॉफिट आपको दिया हुआ है, इसमें कोई डाउट नहीं है। इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स आपने निकाल लिया बढ़िया तरीके से, राइट। इधर का आपका प्रॉफिट समेशन कितना होगा क्रेडिट साइड का? दो लाख पच्चीस हजार। क्लियर। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल आपने पैंतीस हजार दे दिया, सैलरी जो है लता का दे दिया तीस हजार। अब देखिए, अब ध्यान से देखिएगा, दो लाख पच्चीस हजार आपका क्रेडिट साइड का समेशन है, उसमें से आपने दे दिया इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पैंतीस हजार, घटाते हैं रफ में, हम वर्किंग कर रहे हैं आपको समझाने के लिए, और सैलरी जो है लता का वो तीस हजार।
पैंसठ हजार।
अब कितना बचा?
अगर रिजर्व में नहीं ट्रांसफर करने होता तो कितना बचता? दो लाख पच्चीस हजार में से पैंतीस हजार गया, हाउ मच? एक लाख नब्बे हजार, और एक लाख नब्बे हजार में से तीस हजार गया, एक लाख साठ।
एक लाख
अगर रिजर्व में नहीं भेजते तो ये ही प्रॉफिट क्या होता? डिस्ट्रीब्यूट होता,
यस सर।
राइट। तो इसी को डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट कहेंगे। और इसका क्वेश्चन बोलता है कि वन टेंथ आप रिजर्व में भेज दीजिए, तो एक लाख साठ हजार का एक बटा दस, सोलह हजार रिजर्व में। रिजर्व समझते हो ना क्या होता है? माँ की आंखों के ऑपरेशन के लिए, बहन की शादी के लिए, भाई की पढ़ाई के लिए, है ना।
यस सर, समझ गए।
वो मूवी नहीं आया था मुझसे शादी करोगी, सलमान खान तीन गुल्लक बना के रखा हुआ था। तो रिजर्व का मतलब मैंने डिटेल में इलेवेंथ में भी आपसे डिस्कशन किया था, रिजर्व यही होता है। रिजर्व का मतलब कुछ और नहीं है। रिजर्व का मतलब ये है कि फ्यूचर अनसर्टेनिटी को मेंटेन करने के लिए, मीट आउट करने के लिए आज के कमाए हुए पैसे से आपने सेव कर रखा है। तो फॉर्म वाले भी, पार्टनर भी, लता और ममता भी सोचते हैं कि भाई कल हो ना हो, कल किसने देखा है, तो आज थोड़ा सा पैसे बचा के रखिए, आपस में बांटने से पहले थोड़ा सा रिजर्व बना के रख दिया तो रख दिया तो रख दिया, सिंपल सा बात। तो आई थिंक ये भी समझ में आया। तो ये लाइन जो है आपको जो दिया हुआ था, आप सिंपल इसको आपने क्या कैसे एनालाइज किया, आपने ये एनालाइज किया कि ये कैसे one tenth, one tenth of the distributable profit should be transfer to general reserve. How much is the distributable profit आपने कैलकुलेट कर लिया, तो डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट मेन आपको कैलकुलेट करना था, ठीक है। वो कैसे निकला, तो सिंपल सा बात है, जितना भी आपका ये है, ये है, उसमें से आपको ये घटाइए, ये घटाइए, जो बच जाएगा उसमें से पहले आपको वन टेंथ आपको ट्रांसफर करना है। कैसे, एज पर क्वेश्चन। तो उसके निकालने के लिए भी हमने क्या किया, हमने रफ में वर्किंग किया, आपके यहाँ पे भी दिया हुआ है, देख रहे हो ना आप, two lakh twenty five thousand minus total of debit side sixty five thousand, घटा दीजिए, एक लाख साठ हजार हुआ। जनरल रिजर्व में आपको ट्रांसफर करना है।
कैलकुलेशन ही गलत हो रहा था इसलिए।
हाँ, तो जोड़ घटाओ, अब बचपन में जोड़ घटाओ भी गलत आएगा तो अब देखिए, मानते हैं कॉमर्स के बच्चे मैथमेटिक्स में थोड़ा सा हाथ तंग रहता है हमारा, लेकिन आप देखिए कॉमर्स का भी हायर फील्ड है जो है, लोग कहते हैं कि सीए, सीएमए और कंपनी सेक्रेटरी आप बन गए तो कॉमर्स के एक अपर लेवल को आप प्राप्त कर लेते हैं। तो सीए को टेक्निकली कहा भी जाता है दी डॉक्टर ऑफ डिजिट्स। हम लोग डॉक्टर हैं अंकों का छेड़छाड़ करने का, तो मैथमेटिक्स तो आना ही चाहिए। अभी तो सिंपल मैथमेटिक्स है, किसी को जोड़ना है, किसी को हटाना है, अब उसमें भी गड़बड़ हो जाएगा तो फिर तो मैथमेटिक्स का कैलकुलेशन अगर गड़बड़ हो गया तो कॉन्सेप्ट थोड़ी गड़बड़ है, वो तो जोड़ घटाव नहीं आता है। तो उसके लिए फिर स्कूल वाले मास्टर जी से संपर्क करना होगा, सर हम भूल गए, हमको फिर से जोड़ घटाओ शुरू से पढ़ाइए। ठीक है, कोई बात नहीं। चलिए, और कोई सेवा?
नो सर, अब कल।
चलिए ठीक है, थोड़ा सा फास्ट करिए, ऐसे काम ना चलबो, थोड़ा सा फास्ट मोड करना पड़ेगा। दिसंबर आ गया है, देख रहे हो ना, दिसंबर महीना जैसे ही खत्म होगा आपके ऊपर प्रेशर हो जाएगा, अभी बहुत काम करना बाकी है। तो क्वेश्चन फटाफट करिए, नहीं तो इस क्वेश्चन में अगर लगे रहेंगे तो हम आगे वाला भी सेशन स्टार्ट कर ले सकते हैं हम लोग, उसमें भी मोस्टली एट्टी।
सर
हाँ बोलिए।
सर हम लोग एक क्वेश्चन इधर से करते हैं, आप आगे स्टार्ट कर देते हैं, प्रॉब्लम होता है तो आप बताते हैं।
वो भी हो सकता है, लेकिन क्या है भाई कि आज का किया हुआ काम अगर आज नहीं करोगे ना तो आपको लगता है कि कल आपके पास समय है। प्रॉब्लम ये भी है, प्रैक्टिकलिटी है ना।
नहीं।
आज आपने कोई काम डेफरमेंट कर दिया तो भैया आज उसको करना था तो कर ही नहीं पाए, कल आप कर पाओगे? इतना है समय? पीछे का चैप्टर का क्वेश्चन जो छूटा हुआ है कर रहे हो क्या अभी? बताओ, नहीं कर रहे हो।
नहीं।
समय कहाँ है हमारे पास? आजकल मोबाइल फोन भी देखना होता है, टीवी भी देखना होता है, है ना, नेटफ्लिक्स है, अमेजोन है, पता नहीं कितने ओटीटी हैं, नए नए सिनेमा हॉल हैं, आ, भाई दोस्त के यहाँ जाना है, पार्टी खाना है, है ना, कभी बर्थडे का पार्टी है, कभी कुछ है, तो बहुत सारा काम भी तो है हमारे पास, है कि नहीं है? वो काम कौन करेगा? खाली पढ़ना ही थोड़ी है। चलिए फिर भी करना तो पड़ेगा। लाइफ के दो पोर्शंस हैं, आधे पोर्शन में अगर आप मेहनत करोगे तो आधा पोर्शन आपका सुखमय बीतेगा। आज अगर आपका मेहनत कम हुआ तो आगे चल के आपको मेहनत तो करना पड़ेगा। आपको डिसाइड करना है, आज करोगे कल करोगे, है ना। वैसे भी कहा गया है, कैसे एक कहावत है, मुझे थोड़ा सा भूल रहा हूँ, कल करे सो आज करे, कल करे सो आज करे, आज करे सो अब, पल में परलय होवे है बहुरी करोगे कब। ऐसा कुछ कहावत है। इसका आजकल नया वर्जन बच्चे निकाल चुके हैं, आज करे सो कल करे, कल करो से परसों, ऐसी भी क्या जल्दी है, पड़ा है हमारे पास बरसों। तो लगे रहिए, कोई बात नहीं, सोच आपका है, आपको देखना है। धोना तो कपड़ा आप ही को है। आप कहोगे मुझे सारा क्वेश्चन वन बाई वन करेंगे तो एक दिन में तीन चार क्वेश्चन हम लोग कर लेंगे, है ना। बट वो मेरा कॉन्सेप्ट शुरू से नहीं रहा है कि पूरे क्वेश्चंस को बोर्ड पे छाप दिया जाए, बिकॉज उससे प्रॉब्लम क्या है कि मास्टर जी को तो याद आ जाएगा, लेकिन बच्चे एग्जाम में बैठेंगे, उनका हाथ अगर प्रैक्टिस पे नहीं होगा तो एग्जाम तो उनको बैठना है, मास्टर जी को तो नहीं बैठना है।
है, जैसे जिसको समझ में आता है वैसे करता है। मेरे हिसाब से आपको क्वेश्चन बनाने आना चाहिए, हमको आता है नहीं आता है वो अब बहुत मैटर नहीं करता, राइट। आपको आना चाहिए तभी आपका नंबर आएगा, क्योंकि आपके सफलता का प्रतीक क्या है? आपका नंबर। नॉलेज तो है ही, नॉलेज तो फिर कहीं से फेस होगा तभी पता चलेगा, लेकिन नंबर्स ही एक मापदंड है आपके कॉन्सेप्ट का, तो वो लाना जरूरी है। और कम से कम मेरा प्रयास होता है कि आप कंट्री टॉपर ना करें, स्टेट टॉपर ना करें तो भी चलेगा, लेकिन डिस्ट्रिक्ट में तो स्थान आपका आना चाहिए मेरे हिसाब से। कम से कम डिस्ट्रिक्ट के लायक तो बनिए, अदरवाइज क्या फायदा फिर। ठीक है जी, चलिए इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपने वाणी को विराम देता हूँ। फिर से कल के कथा के अध्याय में हम सम्मिलित होंगे धूप अगरबत्ती और प्रसाद के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।